Hello traders, welcome back to my YouTube channel Shine Equity. कैसे हैं दोस्तों आप सब लोग? बहुत समय के बाद हमने वापस हमारा यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है गाइस। होपफुली हम ये लंबा समय कंटिन्यू रखेंगे और आप सबके लिए एक अच्छा सा व्यू ला के रखेंगे CRUDEOIL के लिए स्पेशली। तो गाइस चलो हम बात करते हैं आने वाले मंडे के दिनों के अंदर CRUDEOIL में क्या एक्सपेक्टेड मोमेंटम हो सकता है एंड क्या क्या पॉसिबिलिटीज आ सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे गाइस। तो गाइस सबसे पहले आपके सामने मैं चार्ट प्लॉट करता हूँ। तो गाइस ये चार्ट है, आप देख सकते हो ये CRUDEOIL का चार्ट है। आ, मैंने थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में चार्ट प्लॉट करके रखा हुआ है। आपके सामने मैंने resistance, support and next support and bottom support ये मैंने प्लॉट करके रखा हुआ है। एक ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस, एक ट्रेंड लाइन सपोर्ट भी मैंने प्लॉट करके रखा हुआ है। तो क्या क्या मोमेंटम हो सकता है, आप चीज़ आप चीज़ें क्यों नोटिस करो, जब भी सपोर्ट ट्रेंड लाइन पर आया, यहाँ पर आया पुल बैक लिया है CRUDEOIL ने, यहाँ पर आया पुल बैक लिया है, तो पॉसिबिलिटीज है यहाँ से जब पुल बैक यहाँ पर लिया है तो यहाँ तक आने की चांसेस है, मतलब सिक्स थाउजेंड तक वापस जा सकता है CRUDEOIL। तो कहीं ना कहीं गाइस हमें एक पुल बैक के तरफ देखना है, एक टारगेट होगा सिक्स थाउजेंड का, बट अगर सिक्स थाउजेंड क्रॉस किया उसके ऊपर सस्टेन किया तो एक अपसाइड मूव आएगा। जब तक सिक्स थाउजेंड क्रॉस नहीं करता है तब तक हमें डाउन साइड ही रहना है हमारा view, but as per trend line pattern in next target बनेगा सिक्स थाउजेंड का अपसाइड में। अगर CRUDEOIL ये लेवल तोड़ता है जो कि फाइव थाउजेंड नाइन हंड्रेड का लेवल है, ये अगर ब्रेकडाउन करता है तो नीचा जो टारगेट बनेगा हमारा फाइव थाउजेंड सेवन एटी के करीब। तो गाइस ये इंट्राडे लेवल मैंने आपको बताया, लॉन्ग आपको करना है फाइव नाइन सिक्स ज़ीरो के ऊपर सिक्स थाउजेंड के लिए, ठीक है। एंड डाउन साइड में फाइव थाउजेंड नाइन हंड्रेड के नीचे आपको शॉर्ट करना है फाइव सेवन एट ज़ीरो के करीब। ये तो गाइस ये मेरा व्यू है long side and up side के हिसाब से। गाइस मैंने बहुत सिंपल सा चार्ट बनाया है ताकि आपको इजी हो अंडरस्टैंडिंग करने के लिए। ये एक ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस है, ये एक ट्रेंड लाइन सपोर्ट, इसी के बीच में अभी मोमेंटम कर रहा है। अगर कहीं भी एक साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन दिया उसके अकॉर्डिंगली हम ट्रेड ले सकते हैं। बट मेरा व्यू अभी भी है गाइस फाइव थाउजेंड नाइन हंड्रेड के नीचे फाइव थाउजेंड सेवन एटी का टारगेट इजीली आ सकता है। अप साइड तो चांसेस कम है, होपफुली मार्केट है, कुछ भी न्यूज़ आ सकता है, कुछ भी हो सकता है, बट हमें ट्रेंड के साथ काम करना है, ट्रेंड फॉलो करना है, ठीक है। आई होप आपको मेरा एनालिसिस अच्छा लगा रहेगा। अगर आपको मेरा एनालिसिस अच्छा लगा रहेगा तो प्लीज़ आप मेरे यूट्यूब चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर लेना एंड मेरे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लेना ताकि आपको लाइव मार्केट के अपडेट्स मिलते रहें। तो guys till then happy day, happy ending, thank you so much.